नमस्कार, स्वागत है आपका Chunav Aaj Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश में जैसे जैसे चुनाव नजदीक आते जा रहे हैं, वैसे वैसे नेताओं की बयानबाजी और इस बयानबाजी के बाद होने वाली सियासत भी तेज होती जा रही है। अब मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने एक ऐसा बयान दिया है जिसने सूबे की सियासत को गर्मा दिया है। दिग्विजय सिंह ने भोपाल में पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि यदि मध्य प्रदेश में 2023 में विधानसभा चुनाव के बाद कांग्रेस की सरकार बनती है तो फिर बजरंग दल पर बैन नहीं लगाया जाएगा। अब आपको बता दें कि ये वही कांग्रेस है जिसने कर्नाटक विधानसभा चुनाव के समय बजरंग दल पर बैन की बात की थी और उस समय देश भर में इस पर जमकर सियासत हुई थी। लेकिन अब मध्य प्रदेश में चुनाव से ठीक पहले दिग्विजय सिंह का ये बयान वाकई अपने आप में सियासत को इसलिए गर्मा दे रहा है क्योंकि कर्नाटक में बजरंग दल पर बैन की BJP ने जबरदस्त तरीके से भर्त्सना की थी, उसका विरोध किया था और इसे बजरंग बली से जोड़ दिया था। हालांकि कर्नाटक में कांग्रेस को विधानसभा चुनाव में जीत मिली, उसके बाद कांग्रेस ने यह दावा किया कि बजरंग बली का आशीर्वाद तो उसके साथ ही है। लेकिन कैसे दिग्विजय सिंह ने बजरंग दल को मध्य प्रदेश में बैन ना करने की बात की, किस संदर्भ में की, पहले वो सुन लीजिए।
देखिए, बैन नहीं करेंगे लेकिन बजरंग दल में कुछ अच्छे लोग भी हो सकते हैं, लेकिन जो गुंडा तत्व है, जो दंगा फसाद कराता है, ऐसे किसी भी व्यक्ति को नहीं छोड़ा जाएगा।
तो आपने दिग्विजय सिंह को सुना, पूर्व मुख्यमंत्री है दिग्विजय सिंह, भोपाल में थे, पत्रकारों से बात हो रही थी तो किसी पत्रकारों ने सवाल पूछा बजरंग दल को बैन को लेकर, तो उन्होंने ये बात कह दी। लेकिन अब इसे मध्य प्रदेश में इसलिए एक बड़ा मुद्दा बना लिया गया है क्योंकि कर्नाटक में कांग्रेस ने बजरंग दल पर बैन की बात की, लेकिन क्या मजबूरी रही कि आखिरकार मध्य प्रदेश में कांग्रेस के नेता है दिग्विजय सिंह, पूर्व मुख्यमंत्री हैं, वो राज्यसभा सांसद भी हैं, वो यहाँ पर बजरंग दल को बैन नहीं करने की बात कर रहे हैं। दरअसल मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए तो दो, जब दिग्विजय सिंह मुख्यमंत्री थे उस समय उन्होंने बजरंग दल पर बैन करने की अनुशंसा केंद्र को भेजी थी, लेकिन तब केंद्र की तरफ से बजरंग दल और सिमी, इन दोनों दलों के मुकाबले जब बैन की बारी आई तो सिमी को उस समय बैन किया गया था। अटल बिहारी वाजपेयी तब प्रधानमंत्री थे, उनकी सरकार थी, उस समय अनुशंसा की गई थी मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह की तरफ से बजरंग दल को बैन करने की। अब दिग्विजय सिंह जब मुख्यमंत्री थे तब बजरंग दल पर बैन करने की बात उन्होंने कही, लेकिन अब जब मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव आने हैं तो वो कहते हैं बजरंग दल पर बैन नहीं लगाया जाएगा यदि कांग्रेस की सरकार आती है। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि बजरंग दल में कुछ लोग अच्छे भी होते हैं और अगर कोई गुंडा तत्व है, यदि कोई गुंडई करेगा तो फिर उसे जेल भेजने से भी सरकार परहेज नहीं करेगी, ये बात भी उन्होंने कही। लेकिन उनकी इस बात पर अब BJP की तरफ से प्रतिक्रिया आ गई है। मध्य प्रदेश में शिवराज सरकार के कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग सामने आए। उन्होंने कहा कि दिग्विजय सिंह की मजबूरी है, चुनाव है तो जाहिर सी बात है चुनाव आते ही दिग्विजय सिंह बजरंग दल पर बैन नहीं लगाने की बात करते हैं, कमलनाथ मंदिर जाते हैं, प्रियंका गांधी नर्मदा जी की आरती करती हैं, यानी Hindutva, Hindu Rashtra और बजरंग दल, ये तमाम चीज़ों को चुनाव के समय कांग्रेस जानबूझ करके मध्य प्रदेश में इस समय उठा रही है। क्या कुछ कहा, कैसे BJP ने दिग्विजय सिंह के इस बयान पर प्रतिक्रिया दी, कैबिनेट मंत्री विश्वास सारंग का यह बयान देखिए।
Digvijay Singh ने तो हिंदू मतावलंबियों को बदनाम करने का सुपारी ले रखी है। कह रहे हैं Bajrang Dal के गुंडों को बदनाम को हम जेल में डालेंगे, उन्होंने ये भी तो कहा है। हिंदू मतावलंबियों का विरोध करना, हिंदू धर्म का विरोध करना, भगवा आतंकवाद जैसे शब्दावली से पूरी दुनिया में हिंदुओं को बदनाम करना, राम सेतु तोड़ने का षड्यंत्र करना, राम मंदिर ना बन पाए उसका षड्यंत्र करना, हर समय दिग्विजय सिंह यही कर रहे हैं। मुझे शर्म आती है। और दिग्विजय सिंह जैसे पाकिस्तान परस्त तुष्टिकरण करने वाले नेता, हिंदुओं का विरोध करने वाले नेता के सर्टिफिकेट की या रहमो कर्म की Bajrang Dal जैसे राष्ट्रवादी संगठन को जरूरत नहीं है। Bajrang Dal देशभक्तों का संगठन है और ऐसे देशभक्तों के संगठन को छेड़ने की कोशिश ना करें कांग्रेस। ये इटली का राज नहीं है, ये पाकिस्तान परस्ती की बात दिग्विजय सिंह यहाँ ना करें।
तो आपने देखा मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले अलग-अलग मुद्दों को लेकर के जबरदस्त सियासत हो रही है। सबसे पहले इसकी शुरुआत हुई थी स्कैनर वाले एक पोस्टर के जरिए, जिसमें कमीशन खोरी की बात आई। इसके बाद 50% कमीशन की बात के साथ मध्य प्रदेश में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के बीच जमकर सियासत हुई, ये भी राष्ट्रीय मुद्दा बना। लेकिन अब इस बीच में Bajrang Dal पर बैन की बात को लेकर के भी कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी आमने सामने आ चुके हैं। देखना यह है कि विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आएगा, क्योंकि अभी तो तारीखों का ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन जिस तरीके से मध्य प्रदेश में इस समय विधानसभा चुनाव के साल में जबरदस्त तरीके से सियासत हो रही है, बयानबाजी हो रही है, इतना जरूर तय है कि आने वाले दिनों में मध्य प्रदेश का राजनीतिक पारा और ऊपर जाएगा। कैमरामैन अमरीश के साथ रवीशपाल सिंह, भोपाल, Chunav Aaj Tak.